कि अभी नमस्कार मैं सुरेश्कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल श्यौर्फिजिक्स सुरेश्कुमार में ट्वेज्ट क्लास की फिसिक्स में हमने लास्ट वीडियो के अंदर साइकलोट्रोन पड़ाता साइकलोट्रोन तॉपिक 101% exam में आएगा उसे आप अच्छे शे प्रपेर करें और कोई भी बोर्ड हो हर बोर्ड में यह 5 marks के question में आता है कई पर parts में आ जाता है तो लास्ट वीडियो मैंने आपको बता है था आज हम अपना next topic शुरू करने जा रहे हैं वह है एंपियर सरकेटल लोग एंपियर सरकेटल लोग इस अगें वेर इपॉर्टेंट टॉपिक तो यह लोग क्या कहता है इस लोग की एनलोजी आप थोड़ा बहुत करेंट के लिए एप्लिकेबल होती था तो ये किसी भी तरह के करेंट ड Eleodka के लिए आप्लिकेबल तो ये किसी भी तरह के कहता है जिसे हम कहते हैं एंपीर सरकिट उलो एंप यह क्या कहता है एंप्यर सरकिट warrior law according लौ तो दिश्लोव-goss diorama में था सर्फेस इंटेग्र लॉप इलेक्रिक फिल्क इसलिए उसैं स्फेस इंठीगरल था तो इंडोट द्यस और यह एंठीगर लॉफ मेगनेटिक फिल तो भी दोट द्य लाइं इंटीगरल यह इंटीग्रेकर अरॉ हएंट यह चलि का मतलब है और अरॉण द्यूल इंगयं आ necesario środने लूपृरण एज मिउनो टाइम्स उसमें था टावन पोन, Epsilono times इसमें है Muno times, the total current threading the loop. ये क्या कहता है? line integral of magnetic field around any closed loop, line integral of magnetic field around any closed loop is Muno times, Muno times the total current threading the loop, यानि के किसी भी loop में, हम कोई भी loop ले, इसमें directly a show ओर हमें यह बता है कि a उससमें सर्कुलर प्रिल्ड लाइंस बनतीए सब सेंट्र वाई आए पर सेर्कुलर प्रिंड लाइन बनती तो यह ़ोरं क्या कहती है कि किसी भी लूप कोई भी लूप है कैसा भी सेट में हो सकते हैं उस लूप के अरॉंड जो लाइन इंटीग्रल ओफ मेगनेटिक फिल्ड होगा यानि कि यह होगा यह मूनो टाइम्स होगा किसका उस लूप के अंदर से निकल रहे टोटल करेंट का थ्रेडिंग दा लूप का मत हम मतलब उस लूप से टोटल करेंट कितना लिकल रहे हैं उसका म्यो fanta होगा जैसे हमालो हमारे पास कोई भी लूप है जैसे हम मालेक लूप माहल लेको जैसे कोई आए और इस वायर के अंदर जब आई करेंट जारा रहा तुछ को कर तो कह रहा कि इस लूप के अंदर से निकल रहे टॉटल करेंट मालो को करेंट जारा हूसहतों इसका प्रूफ करते हैं chiar करने के लिए हमने एक ही सट्रेट करेंटी करिंट के डिए इन फानेतली लाइट इसमें ऐकरेंट फ्लो रहे हैं लंग से मन and infinitely large infinitely long current carrying straight wire current carrying straight wire let I is the current flowing in wire I current and this is point P at a distance R R is the distance of any point P near the center of wire center infinitely large is this center center pass R distance point P so magnetic field magnetic field at P I have to buy out of से स्ट्रेट वाईर का जो मेगनेटिक विल्ड बताया था नहीं लेकिन इसका फिल्ड हम यूज करते हैं और उसमें एक चीज और बताई थी कि यह वाला फॉर्मूला ज्यादा तरी उसकर तो फॉर्मूला जब आपको यहाद होगा नियर दा सेंटर पी पॉइंट को बिल्कुल इसके पास लिया थे तो फाइवन फाइट तू दोनों 90 होगे थे और मैंने टिक फिल्ट की पर आया था म्यू नोट आई अपोन टू पाई आर यह आया था यह स्ट्रेट वायर का मैंने इस सेंटर एट डिस्टेंस और यह ध्यान पर रखाए तो एसे हम यहाँ पर पहलेंगे एक सरकल इमेजिन कर लेते हैं आफ रीлось का एक सर्कल इमेजिन कर लेते हैं जिसका सेंटर वायर के उपर यह डीनेटीन वह सेंटर एक तरह साल वायर की मैगनेटीव फ्लेडब ही हगी नहीं वह इमेजिन कर लिए हम Б esperous- ecoson snow charges इसे हम कहा देते हैं एंपीरियल एंपीरियल लूप एंपीरियल लूप एंपीरियल लूप आर रेडियस का तो हम क्या बेजिन खरेंगे ड्रोब एंपीरियल लूप एए एस सर्कल ओफ रेडियस आर रेडियस का एक सर्कल तो उससे क्या होगा तो पॉइंट पी लाइस ओन एट्स सर्कॉंफ्रेंस तो पी पॉइंट इसके उपणी लाइई करेगा नहीं और यहां पर मेगनेटिक फीड कितना है बी तो मेगनेटिक फीड कि दर है Along The Tangent Tangent का Long होगा अब हम क्या लेंगे DL DL लेंगे इस Loop का एक Small Element अब DL जो हम लेंगे इस Loop का वो भी Tangent का Long ही होगा बैस लूप का कोई भी Element आप लेंगे DL, उसके Direction किदर होगी Tangent का Long, तो यहाँ पर DL लिया वो भी Tangent का Long, B लिया वो भी tangent के along जैसे वहाँ पर हम क्या लेते थे small area element वहाँ पर हम लेते थे small area element यहाँ पर हम लेते है एक small element, linear element deal length का, ठीक है तो यहाँ पर deal क्या है deal is small element along tangent tangent के along element है, अब आप देखिए left hand side लेंगे इसकी so b dot dl क्या हो जाएगा क्योंकि b और dl तो उनों same direction में है, तो इसको हम लिखेंगे b dl cos 0 cos theta होते है, theta है 0 है, cos 0 1, b की value इस circular जो loop के उपर हर जगे सेम रहेगी, मैं our distance में है यह तो solve कर रहे थे हम, line integral of magnetic field तो यह रह गया, b into dl dl का integration, dl क्या है, circumference का small part, इसका integration करेंगे तो total circumference आ जाएगी न, that is 2 pi r, so b आ गया, mu note, बीता में पहले बता है, mu note i upon, 2 pi r into 2 pi r, अच्छा by chance, आपको b की value याद ना हो, कि आप b की value straight wire की क्या थी, मैं तो भूलिया, याद नहीं, कोई बात नहीं, आप चलते जाहिए, चलते जाहिए, यहां तक आदे, अब b की value ऐसे रखो, कि mu note i बचे, b की value कुछ ऐसे रखो, कि 2 pi r cancel हो जाहिए, खाली mu note i बचे, ना, तो mu note i उपर और नीचे 2 pi r, तो 2 pi r cancel, क्या रह गया, mu note i, हो गया proof, line integral of magnetic field, around any closed loop is, mu note times, the total current threading the loop, इसमें एक चीज़ आप अनिशे याद रखें, यहां पर जो i है न, यह क्या है, total current, जैसे वापर क्या बोलते थे हैं, total charge, तो charge में भी a point charge, और a number of point charges, या कोई भी charge distribution, यहां पर जो i है, यह ध्यान रखें, यह क्या है, total current, जो current टोटल लूप में से जा रहा है, वो है, अमालों जैसे कोई loop है, इसमें कई conductor निकल रहे है, इसमें से, अभी तो इस लूप में जैसे एक जा रहा था, और इसमें कई जा रहे है, इसमें i1, इसमें i2, इसमें i3, इसमें i4, इसमें i5, ऐसे है, तो कैसे लिखेंगें हम, line integral of magnetic field is, मुनो टाइम्स, total current जो इसके अंदर से जा रहे है, तो सेम डारेक्शन में तो current यह जा रहे है, i1, प्लस i2, प्लस i3, और यह opposite जा रहे हैं, तो इनको minus करेंगे, minus i4, minus i5, तो मुनो टाइम्स का total करेंगे, तो total current पर सेम डारेक्शन में जाने वाले add कर देंगे, और opposite direction वाले उनको minus करेंगे, तो इस तरह से हम, अब हम एक एप्लिकेशन करके बताएंगे इसका, जैसे गौस धरम में आपको याद होगा, कि electrostatics में गौस धरम से हमने electric field निकाला था, due to non-conducting solid sphere, inside and outside, एक hollow sphere का निकाला था, metallic, वो बात नहीं कर रहा हमें, solid sphere का निकाला था, non-conducting का inside and outside, कुछ इस तरह से यह है, यह हमारे पास एक thick cylindrical wire है, और cylindrical wire में I current flow कर रहा है, R इसका radius है, solid है, और हमें magnetic field निकालने है, magnetic field हम दो जगे निकालेंगे, एक बार तो outside कोई point है, P at a distance R, और एक बार हम inside कोई point लेंगे P at a distance R, तो पहले हम outside कर लेते हैं, तो very first is outside, let R is the radius of wire and I is the total current flowing across the cross section of wire, दो को मैंने क्या लिखा है, total current flowing across the cross section of the wire, मतलब जो यह I current है न, यह पूरे cross section में से जा रहे, पूरे cross section में से I current जा रहे, इस बात को आप समझ लीजी, पूरे cross section से, ठीक है, I current जा रहे, तो R जो है, वो है, distance of any point, P outside, from, कहां से, axis, from, axis of wire, wire के axis से R distance में कोई P point है, outside, ठीक है, जहां पहें magnetic field निकार ला है, लेट, B is, magnetic field, at P, P पर मालों, भी magnetic field है, तो हमें सब से पहले क्या करना है, एंपिरल लूप लेना है, एंपिरल लूप, तो जब आउट साइड हम निकाल रहे हैं, यह सिलेंडरी का लेक वाइर है, स्टेट वाइर है, तो इसका एंपिरल लूप स्टेट वाइर का कैसा हुआ, सरकूल, एंपिरल लूप की खास बात क्या होती है, कि हम कोसिस करते हैं, कि उसके हर पॉइंट पर मैगनिटूड सेम आजें, जरूर ही नहीं है, बट हम कोसिस करते हैं, ठीक है, यहाँ पर इसका मैगनेटिक फिल्ड, टेंजेंट के लोग, और जो डियल एलिमेंट लेंगे, वो डियल एलिमेंट भी टेंजेंट के लोग ही है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जरू एंपरियल लूप, यहाँ क्या सर्कल ओफ रडियस आर, शच देट, पॉइंट पी लाइज ओनेट, पी पॉइंट इसको पर लाही करेगा, नव उसिंग, एंपर, सर्केटल, लोग, एंपर सर्केटल, लोग, लाइंट इंटेग्रल ओफ, मैंनेटिक फिल्ड, अरू इस लूप, इस लूप के अंदर से तोटल करेंट कितना जा रहे है, आई, और बी और दी अल सें डिरेक्शन में, तो बी डी अल कोस जीरो, मियो नोट आई कोस जीरो बन, बी की वैल्यू हर प्वाइंट पे, कॉंस्टेंट रहे है की मैगनिट्यूड में, तो बी आउटसाइट और डी अल रह जाएगा, और डी अल का इंटिग्रेशन करेंगे तो, डी अल यह स्मॉल सर्कंफरेंस का ही पार्ट है, इसका इंटिग्रेशन टोटल सर्कंफरेंस, इस इकोल टो म्यू नोट आई, इस इंप्लाइज, मैं इधर कर रहा हूं, कि बी इस इकोल टो म्यू नोट आई अपोन टू पाई आर, सो हम देख सकते हैं कि आउट साइड जो है, वो मैगनेटिक फिल्ड आर के इनवर्सली परपोस्टल है, समझें, यही तो था वायर का, सेम होई आयर, और भी इनवर्सली परपोस्टल टू आर आर है, अब यह हम क्या करेंगे, आउट साइड करेंगी, अब हमें इनसाइड निकालना है, वैगनेटिक फिल्ड जो पी पॉइंट आउटसाइड था, अब हम अंदर लेगा यह पी पॉइंट देख रहे हैं, यह पी पॉइंट है, एड डिस्टेंस आर, स्मॉल आर पे जैसे भार था, अब इनसाइड ले लिए, भी मैगनेटिक फ पी फ्रॉब दा एक्सिस इंसाइड दा वायर, ड्रो एन एंपिर लूप देट इस ड्रो करना है, एस सर्कल ओ रेडियस आर, सच देट पी पॉइंट लाइ ओनिट, ठीक है, बी सपोस्ट वेगनेटिक फिल्ड है यहां पर, एंड आई-डैस, थेकिये मैंने करेंट लिया है आई-डैस, इस दा टोटल करेंट वेडिंग ता लूप, क्योंकि लूप यह है, ठीक है, इसमें से करेंट आई-डैस माल दिया, क्योंकि आई-करेंट तो इस पूरे क्रो सेक्षुन से था, सबस्किन आइद करन तो यह है, पूरे क्रो सेक्षेन से जा रहे है, आर, Capital R帶ude talous क सेज़ा अधра यारे हमें तो वह लेरा है इस लूप के अंदर जा रहे हैं लोक के भार कोई करन्द उसे मतलब दीगता सकती हो कैसे पूदा I, पूरा cross section pi r square है, इसमें से तो I जा रहे है, unit cross section से कितना जाएगा, I upon pi r square, और ये cross section कितना है, pi small r square, तो इस pi small r square में से कितना जाएगा, I upon pi r square into pi small r square, ठीक है, तो ये pi n से लो गया, I into r square upon r square, ये आगया क्या, I dash, ये I dash आगया, जो इसमें से current जाएगा, okay, ampere circuital law लगाएगे, using ampere circuital law, line integral of magnetic field is mu times I dash, जगो मैंने mu note नहीं लिया, mu note किसका होता है, free space ये vacuum ये air का, वो तो भाहर है, लेकिन अंदर तो solid है, कोई और medium है, तो उस medium की permeability, और I dash ये current जो इसके अंदर से जा रहे है, समझ गया, तो यहाँ से solve करेंगे, b dl cos 0, क्योंकि 0 ही रहेगा theta तो, और mu times I dash, I dash की value, i r square upon capital r square, b m outside दे सकते हैं, क्योंकि constant रहेगा, r point में magnitude में, cos 0, 1 integration में क्या रहेगा, dl mu i into r square upon capital r square, इसको further हम solve करेंगे, तो further solve करने पे, यह क्या आजाएगा, b dl integration, 2 pi r, क्योंकि यह इसका ही small part है, 2 pi r आजाएगा, is equal to mu i r square upon capital r square, एक r cancel हो जाएगा, so b comes out to be mu i r upon 2 pi r square, यहाँ पर आप देख सकते हैं, magnetic field directly proportional to r है, यह सब तो constant है, तो b directly proportional to r, मतलब center से r जितना बढ़ेगा, magnetic field बढ़ता जाएगा, यानिके when r is 0, तो magnetic field भी 0, यानिके axis के उपर magnetic field 0, फिर axis से जितना बढ़ेंगे, surface की तरफ, magnetic field also goes on increasing, till the surface, till the surface in small r, किसके एकल हो जाएगा, capital r के, तो वहाँ पे maximum होगा, उसके बाद हम outside आजाएगे, और outside magnetic field, inversely proportional to r है, उसके बाद r बढ़ेगा, तो फिर घटना सुरू हो जाएगा, तो इसका graph हम plot कर सकते हैं, हमने गौस्धर में भी किया था, graph इसका, यह, इधर हमने क्या लिया, जैसे इधर हम ले रहे हैं, distance from axis, यानि के r, और इधर हम ले रहे हैं, magnetic field, यानि के b, तो शुरू में तो यह रहेगा, बेस एंटर पे जिसे r0, तो magnetic field भी 0, उसके बाद r increasing, b also increasing, जब तक हम काया है, inside, तो जब तक inside है, तो r increasing, b increasing, तो r बढ़ रहा है, तो b भी बढ़ रहा है, और यह कब तक होगा, till small r is equal to capital r, surface तक, surface के बाद, क्योंकि यहां तक तो क्या है, b directly proportional to r, और इसके बाद, इसके बाद, b inversely proportional to r हो जाता है, इसके बाद, आप r बढ़ाएंगे, तो यह इस तरह से आएगा, इस तरह से, यह इसके parallel छोड़ देना है, क्योंकि टच नहीं करना, यह infinity पे जाके मिलेगा, तो यहां पर b inversely proportional to r, यह b is equal to, यहां पर maximum होगा, surface पे, उसके बाद, यह gozone decreasing, आई होप, आप कोई समझ में आ गया हो गया, आप इसके practice करें, ज्यादा से ज्यादा, कोई भी doubt हो, आप पूच सकते हैं, numericals करें इसके ज्यादा से ज्यादा, नेक्स वीडियो में हम एक और important topic के साथ आज ही रहोंगे, तब तक आप इसको अच्छे से revise करें, समझे, चैनल को ज्यादा से ज्यादा share, subscribe करना ना भूले, बेल आइकन दबाना ना भूले, thank you.